हम इस question को solve करते हैं expression दिया हुआ under root 64 minus under root 36 is equal to हमें मालू है कि under root 64 की जो value होती है 8 होती है उसी तरीके से under root 36 की जो value होती है वो किती होती है 6 तो हमें equation के हिसाब से क्या दिया हुआ है कि 8 minus 6 is equal to 2 तो इस question का जो answer आने वाला है वो option 2 2 इस question का सही answer आने वाला है